नमस्कार दोस्तों, U Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है अंकित बिंजवा। हम कवर कर रहे हैं भारत का भूगोल। भारत के भूगोल में इसके पहले हम देख चुके हैं पर्वत पूरा, उसके बाद हम देख चुके हैं मैदान निर्माण की प्रक्रिया। मैदान निर्माण की प्रक्रिया के बाद अब हमारा आ चुका है मैदान कौन सा, राजस्थान। राजस्थान को भी हम कवर कर चुके हैं। राजस्थान के बाद अब हम चलते हैं कहाँ पर, मैदानों के बारे में डिटेल जानने के लिए, है ना। तो उसमें हमारा डाटा वाइज यहाँ पर पूरा सेशन कवर हो रहा है, कौन सा मैदान हमारा कहाँ पर पड़ता है और किस क्षेत्र में ये मैदान आता है, उसको हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो हमारा पहला मैदान है पंजाब का मैदान। पहला मैदान कौन सा है हमारा? पंजाब का मैदान। तो पंजाब का मैदानी क्षेत्र जो है वो पंजाब वाले क्षेत्र इस वाले रीजन में पड़ता है, पंजाब के इस रीजन में पड़ता है। अब देखिए पंजाब का मैदान जो है वो पाकिस्तान प्लस भारत है ना, पाकिस्तान और भारत दोनों में ही मौजूद है, है ना, क्योंकि पाकिस्तान दो हिस्सों में मौजूद है। पहला है पा-, पाकिस्तान वाला पंजाब और दूसरा है भारत वाला पंजाब। जब विभाजन हुआ तो यहाँ से दो हिस्से चले गए, ठीक है। अब ये हिस्सा जो है ये आपको यहाँ पर ही जूम करके दिख रहा है, ये है पंजाब वाला रीजन जो मैदानी क्षेत्र है। यदि इसमें नदी की बात करें, नदी की बात करें तो यहाँ से जाती है सतलज नदी, यहाँ से आपको बताया था मैंने, है ना, सतलज नदी यहाँ पर सीमा बनाती है। तो इसके उत्तरी किनारे से सतलज नदी जाती है, उत्तरी किनारे से सतलज नदी जाती है, ठीक है। और इसके यहाँ से इसी क्षेत्र से, है ना, हिमालय वाला जो क्षेत्र आ जाता है, हिमालयी क्षेत्र से यहाँ पर छोटी-छोटी जलधाराएं निकलती है, छोटी-छोटी जलधाराएं निकलती है, जिन्हें क्या बोला जाता है, चौस, जिन्हें चौस बोला जाता है। ये मौसमी जलधाराएं हैं, मौसमी जलधाराएं हैं। और पंजाब जो है पांच नदियों के संगम पर मौजूद है, पांच नदियां वहां पर बहती है और वहां से मिलकर आगे की तरफ मैदान का निर्माण करती है, इसीलिए इसका नाम क्या पड़ा है, पंजाब। पांच आब, पांच नदियों का क्षेत्र। लेकिन इसमें से जो नदियों का प्रमुख क्षेत्र है वो पाकिस्तान वाले रीजन में जा चुका है, है ना। लेकिन पूर्ण संपूर्ण रूप से हिस्से को मिलाकर पंजाब बोला जाता था, क्योंकि यहाँ पर ही सतलज थी, है ना, यहाँ से सतलज नदी जा रही है, फिर उसके ऊपर से, अ, यहाँ से ब्यास आ रही है, फिर उसके बाद रावी है, फिर चेनाब है, झेलम है, सिंधु है। तो ये वाले क्षेत्र में वो नदियां मिलकर क्या होती है, आगे बढ़ती है। इसीलिए पाकिस्तान वाले रीजन जो मौजूद है उसमें जो हिस्सा मौजूद था उसी के नाम पर पंजाब पड़ा था, ठीक है। भारत वाले हिस्से में वो हिस्सा हमको दिखाई नहीं देता है, ठीक है। अब थोड़ी सी डिटेल के बारे में बात कर लेते हैं पंजाब के मैदान के बारे में, ठीक है। तो ये सतलुज और यमुना नदी के मैदान है, सतलज और यमुना नदी के मैदान है। मुख्य रूप से सतलज नदी यहाँ पर अवस्थित होती है और यमुना नदी इसके किस छोर से निकलती है, इसके पूर्वी छोर से यमुना नदी यहाँ से निकलेगी। उत्तर में जम्मू कश्मीर, पश्चिम में क्या हो जाएगा, पश्चिम में पाकिस्तान आ जाएगा और उत्तर पूर्व में हिमाचल प्रदेश मौजूद है और नीचे की तरफ हरियाणा राजस्थान आ जाएगा, ठीक है। पांच नदियों के आब पर स्थित होने के कारण इसका नाम क्या है, पंजाब, ठीक है। अब कौन कौन सी कौन कौन से यहाँ पर है? सिंध सागर जो दोआब, ठीक है, सिंध सागर दोआब सिंधु नदी और झेलम नदी के बीच में। ये नदी वाले में भी मैं बताऊंगा, ये जो दोआब है ये उसमें भी हमको देखना है। यहाँ पर चाज दोआब है, ये चाज है, च है ना, ये है चाज दोआब। कौन कौन सी? चेनाब और झेलम के बीच में है, ठीक है। रचना दोआब, ये रेचना या रचना दोआब है, ठीक है, रावी और चेनाब नदी के बीच में। बारी दोआब है, है ना, ब्यास और रावी के बीच में। देखो यहाँ नदियों के नाम से ही बना हुआ है, है ना, रा और च, ठीक है, तो र और च रचना हो गया, और बारी दोआब हो गया तो यहाँ पर ब्यास और रावी नदी, ठीक है, और ये बिस्त दोआब है और ब्यास और सतलज नदी के बीच में आता है, ठीक है। तो जब हम सिंधु नदी तंत्र देखेंगे उसमें मैं एक बार और बताऊंगा दोआब क्षेत्र। दोआब क्षेत्र में आपको पहले बता चुका हूं कि दोआब क्षेत्र क्या होता है, दो नदियों के बीच का मिलन स्थल क्या कहलाता है, दोआब कहलाता है। और ये आ जाते हैं हमारे सिंधु नदी क्षेत्र के दोआब, इसीलिए इस क्षेत्र का नाम क्या पड़ता है, पंच आब, पांच नदियों के मिलन स्थल पर मौजूद राज्य पंजाब, ठीक है। अब भौगोलिक दशाओं की दृष्टि से दो भागों में इसको विभाजित कर दिया जाता है, ठीक है। तो भौगोलिक दिशाओं की दृष्टि से क्या हो गया, अर्ध पर्वतीय मैदान, अर्ध पर्वतीय मैदान। तो ये शिवालिक पहाड़ियां यहाँ पर आ जाती है, शिवालिक पहाड़ियां यहाँ आ जाती है और शिवालिक की तलहटी में मौजूद है ये, ठीक है। तो हमने यहाँ से देखा था ये शिवालिक, हमने शिवालिक को यहाँ पर ऐसा देखा था और जो आगे जाकर उसमें मिल जाता है। तो शिवालिक की तलहटी में ही ये मौजूद है, शिवालिक की तलहटी क्षेत्र में ही ये मौजूद है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाता है, तलहटी में रावी से घग्गर नदी तक, है ना, रावी से घग्गर नदी वाला क्षेत्र तक है, वहां तक फैला हुआ है। असंख्य नदियां यहाँ पर तीव्र गति से बहती है, है ना, जिन्हें क्या बोला जाता है, चौस कहा जाता है। मैंने आपको पहले ही बहुत सारी चीजें इसके अंदर समझा रखी है, ठीक है। यहाँ पर नदियों से बहुत अपरदन होता है, बहुत ज़्यादा अपरदन होता है, और अपरदन से ही क्या हो जाता है, यहाँ पर इन मैदानों का निर्माण होता है और उपजाऊ क्षेत्रों क्षेत्र बन जाते हैं, ठीक है। उसके अलावा बाढ़ जब आती है तो अपने साथ में कंकड़ पत्थर निक्षेप और बाकी सब चीज़ें लेकर आती है। तो कुछ क्षेत्र क्या हो जाता है इसका, इसका कुछ क्षेत्र जो बाढ़ के साथ कंकड़ पत्थर वाला बन जाता है वो कौन सा हो जाता है, वो हो जाता है भाबर, भाबर प्रदेश बन जाता है। तो भाबर प्रदेश यहाँ पर क्या हो जाता है, अनुपजाऊ क्षेत्र होता है। वर्षा की बात करें, मा-, मात्रा की बात करें तो 120 मिलीमीटर यहाँ पर बारिश होती है। अब ये जो क्षेत्र है, है ना, यदि हम जलवायु के बारे में थोड़ा बात करें तो ये दक्षिण पश्चिम मानसून, ठीक है, दक्षिण पश्चिम मानसून और दक्षिण पूर्व मानसून दोनों ही मानसूनों से वर्षा ग्रहण करता है। उसके अलावा, उसके अलावा हम एक और बात करें कि ये पश्चिमी विक्षोभ, पश्चिमी विक्षोभ से भी वर्षा ग्रहण करता है। दोनों क्षेत्रों से वर्षा ग्रहण करने वाला क्षेत्र कौन सा है? हमारा पंजाब वाला क्षेत्र है, ठीक है। उसके अलावा जलवायु की बात करें तो जलवायु कैसी है? शीतोष्ण है, शीतोष्ण प्रकार की जलवायु होती है क्योंकि उत्तर में पर्वत है, दक्षिण में हमारा ट्रॉपिकल रीजन आ जाता है, इसीलिए, ठीक है। अब ऊंचे भागों में चीड़ है ना के वृक्ष यहाँ पर पाए जाते हैं, निचले भागों में अशोक हो गया, देवदार हो गया, चौड़ी पत्ती वाले वन यहाँ पर पाए जाते हैं क्योंकि ढाल पर बहुत ही अच्छी स्थिति बन जाती है पर्वतीय, ठीक है। और उसके आगे बात करें तो हमारा यहाँ पर कौन कौन से क्षेत्र आ जाते हैं? मक्का, चावल, आलू, चाय, ठीक है, फल पैदा किए जाते हैं ना। चाय कहाँ पर है? पर्वतीय ढालों पर, ज़्यादातर इसका उत्पादन यहाँ पर नहीं होता है। अच्छे से यदि उत्पादन की बात करें तो यहाँ पर चावल और गेहूं बहुत अच्छे तरीके से होता है, है ना। चावल और गेहूं की भी बात करें तो गेहूं भी यहाँ पर बहुत अच्छा होता है। चावल की क्वालिटी यहाँ पर टॉप क्वालिटी होती है, टॉप क्वालिटी एक्सपोर्टिंग क्वालिटी का हमारे पास यहाँ पर चावल मिलता है, ठीक है। यहाँ चूने के पत्थर तथा स्लेट भी मिलता है। खनिज तत्वों के बारे में यहाँ पर बात करें तो आगे बढ़ते हैं, तलहटी प्रदेश या फिर समतल घग्गर का मैदान। तलहटी प्रदेश बोलते हैं, समतल घग्गर का मैदान बा, बात करें तो ये थोड़ा सा उधर खसक जाता है, ठीक है। तो ये व्यास, सतलज, घग्गर नदियों के तलाई क्षेत्र या फिर जलोढ़ क्षेत्र में पाए जाने वाला क्षेत्र हो जाता है। यदि वर्षा की बात करें तो यहाँ वर्षा क्या हो जाती है, उसके तुलना में थोड़ी कम हो जाती है, पिचहत्तर से बीस सेंटीमीटर के वर्षा वाला क्षेत्र ये हमारा हो जाता है, ठीक है। उसके अलावा यदि बात करें तो ये अर्ध शुष्क क्षेत्र भी है क्योंकि ये जो है ये मरुस्थल से लगा हुआ क्षेत्र है, मरुस्थल से लगा क्षेत्र, ये क्षेत्र जो है ये मरुस्थल से लगा हुआ है, इसलिए वर्षा की मात्रा पिचहत्तर से किस तरह पश्चिम की ओर घटती जाती है। ये क्षेत्र की बात करें तो इस क्षेत्र में वर्षा अच्छी है और जैसे इस तरफ जाते हैं इस तरफ वर्षा की मात्रा निरंतर कम होती जाती है, ठीक है। इस क्षेत्र में जाते हुए इधर की तरफ जाएंगे पंजाब में इस लाइन से तो वर्षा क्या हो जाएगी, हिमालय तलहटी से दूर जाएंगे तो वर्षा कम हो जाएगी। अब यहाँ पर मृदा की बात करें तो कांप मृदा यहाँ पर पाई जाती है और खादर बांगर दोनों तरीके की स्थिति यहाँ पर मिल जाती है। खादर बांगर मैं आपको बता चुका हूँ, पुरानी जलोढ़ को क्या बोलते हैं, बांगर बोलते हैं, नवीन जलोढ़ को बोलते हैं खादर, ठीक है। निरंतर रूप से अपर्दित वाले क्षेत्रों में ये मिट्टियाँ पाई जाती है, ठीक है। अनेक स्थानों पर जल प्लवन के कारण यहाँ पर क्षारीय और लवणीय मृदा यहाँ पर मिलती है, ठीक है। जैसे रेह, ऊसर, कल्लर, मैं आपको बार बार बताते हुए चल रहा हूँ, ठीक है। तो होता ये है, या तो सिंचाई ज़्यादा हो, आप बहुत ज़्यादा सिंचाई कर दो, ठीक है, या फिर जल प्लवन। जल प्लवन मतलब क्या हो जाता है, किसी जगह पर पानी का भर जाना, निरंतर निश्चित समय तक पानी का भरे रह जाना। कोई भूमि क्षेत्र है, भूमि क्षेत्र पर निरंतर क्या हुआ, पानी की आवक है और पानी के आवक से यहाँ पर पानी भर गया। अब ये पानी रिस नहीं रहा है नीचे की ओर, रिस नहीं रहा है तो सतह पर पड़ा रहेगा, सतह पर पड़ा रहेगा तो इसके अंदर जो खनिज तत्व है, जैसे जितने भी खनिज तत्व है वो यहीं पर रहेंगे, है ना, इसके साथ घुलित मात्रा में। लेकिन जब पानी वाष्पित हो जाता है, जब बरसात नहीं होती है या फिर कोई धाराएँ यहाँ पर नहीं आ रही होती, पानी वाष्पित हो जाता है और यहाँ पर क्या बच जाते हैं, लवण, लवण बच जाते हैं। और इन लवणों से एक सफ़ेद परत का, सफ़ेद परत का निर्माण होता है, सफ़ेद परतदार संरचना यहाँ पर बन जाती है, जिसे ही क्या बोलते हैं, रेह बोला जाता है। सफ़ेद परत जो बनती है उसे ही क्या बोला जाता है, रेह कहा जाता है। और यही क्या है, हमारी कांप मृदा क्षेत्र में, खादर बांगर क्षेत्रों में क्षारीय या लवणीय प्रकार की मृदा रेह, ऊसर, कल्लर, है ना, ऊसर भी बोलते हैं इसको, है ना, रेह बोल दो, ऊसर बोल दो, या कल्लर बोल दो, या चोपर बोल दो, है ना, चोपर बोल दो, यूपी बिहार वाले क्षेत्र में इसको चोपर भी नाम से जाना जाता है। ठीक है, आगे देखते हैं सिंचाई वाला क्षेत्र। यदि हम सिंचाई के हिसाब से बात करें तो भारत का सबसे सिंचित राज्य है। सिंचाई की बात करें तो भारत का सबसे सिंचित राज्य है। उसके पीछे यह है कि यहाँ पर बहुत सारी हिमालयी नदियां प्रवाहित होती है, है ना, हिमालयी नदी यहाँ पर बहुत अच्छे से प्रवाहित होती है और पिचहत्तर प्रतिशत भाग जो है पूरी तरीके से सिंचाई में लिप्त है, पूरी तरीके से पिचहत्तर प्रतिशत भाग है, बहुत सारी हिमालयी नदियां प्रवाहित होती है यहाँ पर। ठीक है, उसके अलावा कुएं खोदना सुविधाजनक बहुत अच्छा है। ठीक है, कुएं खोदे जा सकते हैं, नहरें खोदी जा सकती है, क्योंकि ये हिमालय तलहटी का क्षेत्र है और यहाँ पर जो हिमालय से मृदा आकर जमी है वो क्षेत्र यहाँ पर बन जाता है। तो हिमालय से मृदा आकर यदि जम गई तो ये ऐसा क्षेत्र बन जाता है जिसे खोदना आसान होता है, नरम मिट्टी यहाँ पर होती है। वनस्पति की बात करें तो ये लगभग तीन दशमलव तीन प्रतिशत भाग पर ही वनस्पति मिलेगी मात्र। यदि बात करें तो सिर्फ ओनली तीन दशमलव तीन प्रतिशत भाग पर ही क्या मिलेगी आपको वनस्पति यहाँ पर पाई जाती है। उसके अलावा नुकीली पत्ती वाले वृक्ष, चीड़, चौड़ी पत्ती वाले वृक्ष, देवदार यहाँ पर मिलते हैं, क्योंकि अब थोड़ा सा हम हिमालय तलहटी वाले क्षेत्र की क्षेत्र में ही है। उसके अलावा यहाँ पर वन थोड़े से कम है, इसलिए जीव जंतु भी थोड़े से कम पाए जाएंगे। हिरण, भेड़िए, लोमड़ी, है ना, और छोटे मोटे जीव यहाँ पर पाए जाते हैं, कम मात्रा में पाए जाते हैं, थोड़े बहुत पक्षी है, है ना। चलिए अब कृषि की बात कर ले तो पंजाब कृषि में बहुत संपन्न राज्य है। यदि राज्य की बात करें तो पंजाब कृषि में संपन्न राज्य है। यहाँ पर उपजाऊ मृदा पाई जा रही है। उपजाऊ मृदा के कारण क्या है, यहाँ पर बहुत अच्छी खासी वनस्पति भी होती है और बहुत सारे कृषि के बड़े-बड़े क्षेत्र भी है, जोतें भी बहुत अच्छी है, किसान संपन्न है। ठीक है, अभी भी आपने किसान आंदोलन के बारे में देखा, वर्तमान में भी किसान आंदोलन चल ही रहा है। ठीक है, तो किसान आंदोलन के बारे में जब देखा तो किसान आंदोलन कर रहे थे एक दो महीने तक, फिर भी वो फसल वहाँ पर बहुत अच्छी लहलहाई, है ना, ये पेपर में भी आया था, है ना, और बाकी सब चीज़ों में ये बात बताई गई कि फसल बहुत अच्छे तरीके से लहरा रही थी और सब कुछ चीज़ें हैं, जबकि किसान यहाँ पर आंदोलन में जुटे हुए थे। तो सत्तर पचहत्तर प्रतिशत भाग क्या है, पूरी तरीके से सिंचित है और जितना प्रतिशत तीस प्रतिशत भाग जो बचा हुआ उसके ऊपर लोग रहते हैं और या फिर इंडस्ट्रीज के लिए वो छोटा हिस्सा बना रखा हुआ है। ठीक है, बड़े बड़े भूभाग है यहाँ पर जिस पे खेती की जाती है है ना। कृषि विपणन सुविधा बहुत अच्छी है, ठीक है, कृषि का विपणन सुविधा बहुत अच्छी आ जाती है, यहाँ पर सड़कें बहुत अच्छी है। हरित क्रांति का बहुत अच्छा प्रभाव यहाँ पर देखने को मिला। हरित क्रांति का प्रभाव यदि हम यहाँ पर बात करें तो 1967 से लेकर 69 के बीच में गेहूं जो है, गेहूं की फसल जो है उसके ऊपर बहुत अत्यधिक प्रभाव पड़ा और उसके कारण हरित क्रांति इस क्षेत्र में बहुत ज़्यादा सफल मानी गई। उसके अलावा मक्का, ज्वार, मक्का, ज्वार, गन्ना, कपास, गेहूं, गेहूं, चावल, राई, मटर और सामान्य रूप से जो फसलें ली जाती है वो तो उस क्षेत्र में सामान्य रूप से ली ही जाती है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पंजाब का कृषि क्षेत्र। यदि पशुपालन की बात करें, ठीक है, तो यहाँ पर सब्जी, दूध, मक्खन, इन सब चीज़ों के आपको तो पता ही है, है ना। लस्सियाँ बनती है पंजाब में, तो लस्सी के लिए आपको क्या चाहिए होगा, पशुपालन की आवश्यकता तो होगी। पशुपालन और बढ़िया सा मक्खन और ये सब चीज़ें, देसी चीज़ों का उपयोग किया जाता है। यहाँ पर उत्तम नस्ल की भैंसें मिलती है और गायें मिलती है जो अत्यधिक मात्रा में दूध का उत्पादन करती है। पर्वतीय क्षेत्रों के निकट यदि हम बात करें तो भेड़ बकरियां भी हमको मिलती है जो पर्वतीय क्षेत्रों में चराई के लिए ली जाती है। क्यों चराई के लिए ली जाती है? क्योंकि पर्वतीय ढालों पर यदि हम शिवालिक की बात करें तो इन ढालों पर, है ना, शीतोष्ण घास के मैदान मिलते हैं। कैसे? शीतोष्ण घास मैदान। और शीतोष्ण घास मैदान कैसे कैसे होते हैं? नर्म घास होती है, घास नर्म प्रकार की होती है और चराई के लिए बहुत अच्छे मैदान यहाँ पर उपलब्ध हो जाते हैं। यदि हम हिमालय पे और ज़्यादा ऊपर चले जाएं, है ना, तो हिमालय पर और ज़्यादा ऊपर चले जाए, ऊपर की श्रृंखलाओं के बारे में बात करें तो यहाँ पर हमको मिलती है क्या? शीतोष्ण घास, शीतोष्ण घास मिलती है। और हिमालय के ऊपरी क्षेत्रों की शीतोष्ण घास को ही क्या बोला जाता है? मर्ग बोला जाता है। मर्ग जो मुलायम घास है, ठीक है। आपने एक गाना देखा होगा, जय जय शिव शंकर कांटा लगे ना कंकर, ठीक है। उस मैदान में, उस शिव मंदिर के चारों ओर जो घास आपको दिखाई देती है वो शीतोष्ण घास के ही मैदान है। लेकिन इसके विपरीत जस्ट आप यदि ठंडी के मौसम में जाएंगे तो वहाँ पर इतनी बर्फबारी होती है कि वो पूरे घास के मैदान क्या हो जाते, खत्म हो जाते और उसके ऊपर मोटी परत जम जाती है किसकी? बर्फ की। जैसे ही ये बर्फ पिघलती है तो यहीं से निकलकर आने वाले जो मैदान है वो है शीतोष्ण कटिबंधीय घास मैदान। उपजाऊ पौष्टिक घास है, चराई के लिए बहुत महत्वपूर्ण क्षेत्र आ जाते हैं और ये बन जाता है हमारा क्या, मर्ग क्षेत्र। जैसे गुलमर्ग, सोनमर्ग और ऐसे मर्ग क्षेत्र इस नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। अब पशुपालन की बात करें तो पर्वतीय क्षेत्रों के निकट भेड़ बकरियां भी पाली जाती है। फिर उसके अलावा कीट पालन भी और मधुमक्खी पालन भी यहाँ पर बहुत अच्छे से हो सकता है, है ना। और इसकी विशेषता यहाँ पर बनी हुई है क्योंकि यहाँ पर जो पेड़ पौधे उगते हैं और जो मौसम है, जलवायुविक विशेषता है, वो बहुत अच्छी है, इसीलिए यहाँ पर पशुपालन भी बहुत अच्छे से किया जाता है। खनिज खनिज व्यवस्था की बात करें तो ज़्यादातर कोई खनिज यहाँ पर नहीं निकाले जाते हैं, है ना। सामान्य रूप से आपको चीज़ें मिलेगी और कोई बड़ा खनिज ना तो लोहा मिलेगा, ना तो गोल्ड मिलेगा, ना तो सिल्वर मिलेगा, ना तांबा, ऐसी कोई चीज़ें नहीं मिलती है। थोड़ी बहुत चीज़ें मिलती है, जैसे हमको यहाँ पर क्वार्ट्ज मिल रहा है, ठीक है, उत्तम बालू मिट्टी मिलती है क्योंकि नदियाँ यहाँ पर बहुत है, इमारती लकड़ियाँ हो जाएगी, पत्थर हो जाएंगे, गेरू हो जाएगा, मुल्तानी मिट्टी हो जाएगी, ये सब पर्वतीय क्षेत्रों से मिलने वाली हमको वनस्पति है। उसके अलावा यदि औद्योगिक क्षेत्र की बात करें तो ये मैदान में वस्त्र उद्योग बहुत अच्छे से फला फूला हुआ है, क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पर ऊन भी मिलता है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर कपास भी है, फिर यहाँ पर अच्छे खासे उद्योग भी लगे हुए हैं, ठीक है, हल्के यांत्रिक उद्योग भी यहाँ पर लगे हुए हैं, ठीक है, साइकिल उद्योग हो गया, ठीक है। उसके अलावा मुख्य नगरों में बड़े बड़े उद्योग उसके आसपास देखे जा सकते हैं, जैसे लुधियाना, जलंधर, कपूरथला, ये बड़े कारखाने वाले क्षेत्र दिए हुए हैं जो यहाँ पर आपके सामने हैं। साइकिल बनाने की मशीन और ये सब चीज़ें, लुधियाना, अमृतसर, ठीक है, और हल्की अभियांत्रिकी मशीनें, ये सब चीज़ें यहाँ की विशेषता हो जाती है पंजाब क्षेत्र की, ठीक है। परिवहन की बात करें तो यहाँ से Grand Trunk Road, G T road गुजरता है जो शेर शाह सूरी द्वारा बनवाया गया था, ठीक है। अमृतसर में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, चंडीगढ़, लुधियाना और पटियाला में भी घरेलू हवाई अड्डे मौजूद है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा कौन सा, पंजाब प्लेन, याद रखिएगा। पंजाब प्लेन के बाद आते हैं हम किसमें, हरियाणा का मैदान। हरियाणा के मैदान में आ जाते हैं। इस मैदान के दक्षिण पश्चिम में घग्गर नदी बहती है, दक्षिण पश्चिम में घग्गर नदी बहती है। और क्या होता है, इसके थोड़े नीचे की बात करें तो मरुस्थल से लगा हुआ क्षेत्र है, है ना, मरुस्थल से लगा हुआ क्षेत्र है, थार मरुस्थल से लगा हुआ। उत्तर पूर्व में वापस से शिवालिक हिमालय आ जाएगा जो इसी का लगा हुआ क्षेत्र है। यदि राजधानी की बात करें तो पंजाब हरियाणा के बीच में, ऐसा पंजाब और ऐसा हरियाणा, उन दोनों के बीच में क्या हो जाएगी, यहाँ पर राजधानी आ जाती है, है ना, इस क्षेत्र में राजधानी आ जाती है जो क्या है, चंडीगढ़ है, जो दोनों का ही हिस्सा बने हुए हैं, ठीक है। तो स्थिति हमेशा बतानी है आपको, है ना, स्थिति हमेशा बतानी है। दक्षिणी भाग में इसका क्या होता है, अरावली, आसपास जो जो चीजें दिख रही है ना वो सबके बारे में वर्णन कर दो तो उस हिसाब से इसकी लोकेशन आपको बीच में मिल जाती है, ठीक है। उसके अलावा ये भी जलोढ़ का मैदान है, यहाँ पर भी बांगर बालू के टीले मिलते हैं, बांगर वाले बालू के टीले यहाँ पर भी मिलते हैं। और वर्षा ऋतु में यहाँ पर बहुत सारा पानी भर जाता है, पानी भर जा भर जाने से ढांढ जैसी अस्थायी झीलों का निर्माण होता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, ढांढ क्या है, अस्थायी झीलें हैं जो इस क्षेत्र में पानी भर जाने से बन जाती है, है ना। मतलब अस्थायी झीलें, है ना। पहले जो टॉपिक्स ऐड होते हैं विश्व इतिहास में तो आपको झीलों के प्रकार देखने होते हैं, है ना। तो स्थायी झील, अस्थायी झील, तो अस्थायी झील में आप मध्य प्रदेश क्या इसमें हिमा हरियाणा में लिख सकते हैं कि ढांड झील जो दिखाई देती है वह अस्थायी प्रकार की झील होती है। ठीक, हरियाणा के मैदान में आगे चलते हैं। जलवायु क्षेत्र की बात करें तो ये भी कैसा है, उत्तर की ओर कैसा होगा, शीत क्षेत्र होगा, है ना, उत्तर की ओर शीत क्षेत्र होगा, दक्षिण की तरफ मरुस्थल लगा हुआ है, इसलिए कौन सा होगा, शीतोष्ण क्षेत्र होगा। और ये गर्मी के मौसम में क्या हो जाता है, उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र बन जाता है। तो इसीलिए गर्मी के मौसम में तापमान अधिक रहता है और ठंडी के मौसम में तापमान क्या हो जाता है, कम हो जाता है। औसत वार्षिक वर्षा की बात करें, औसत क्यों, क्योंकि मरुस्थल से भी लगा हुआ क्षेत्र है, इसलिए औसत वार्षिक वर्षा कम है। लेकिन पर्वतीय क्षेत्रों में, पर्वतीय क्षेत्रों में है ना, कितनी वर्षा हो जाती है, जो शिवालिक से लगा हुआ क्षेत्र है बढ़िया वर्षा हो जाती है। दोनों मानसून से आने वाली वर्षा, यहाँ पर पश्चिमी विक्षोभ से भी वर्षा होती है, तो 200 सेंटीमीटर वर्षा अंकित की जाती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, प्राकृतिक वनस्पति के बारे में बात कर लेते हैं। ठीक है, तो ये भी कैसा क्षेत्र है, कृषि प्रधान क्षेत्र है, ये भी कृषि प्रधान, कृषि प्रधान क्षेत्र इसीलिए देखा जाता है यहाँ पर क्योंकि ये भी मैदान का भाग है और यहाँ पर भी सिंचाई अच्छी व्यवस्था है। सिंचाई की व्यवस्था हमको इसके उत्तरी भाग में बड़ी अच्छी सी सिंचाई व्यवस्था मिलती है, है ना। इसीलिए यहाँ पर भी क्या है, वन यहाँ पर कम पाए जाते हैं क्योंकि ये भी मैदान का क्षेत्र है। इसके दक्षिण में जैसे जैसे आते जाएंगे, है ना, मतलब राजस्थान से लगे हुए क्षेत्र में जब आ जाते हैं तो यहाँ बात करें तो इस तरफ तो पंजाब लगा हुआ है, ठीक है, इसके इस क्षेत्र में, है ना, कहाँ पर, दक्षिण पश्चिम के क्षेत्र में बात करें तो यहाँ पर कैसी वनस्पति पाई जाती है, यहाँ पर वनस्पति कैसी होगी, नुकीली होगी, नुकीली वनस्पति क्योंकि सूखे क्षेत्र है, शुष्क क्षेत्र है, है ना, इसीलिए यहाँ पर खजूर, नागफनी, बबूल, है ना, झाड़ियाँ आदि प्रकार की वनस्पति पाई जाती है। और जो मानसूनी क्षेत्र है, कौन सा ये क्षेत्र है, इसका कैसा है, मानसूनी क्षेत्र है। मानसूनी समय में यहाँ पर अच्छी खासी वर्षा प्राप्त होती है, तो इसीलिए पर्वतीय क्षेत्र की चीड़ वनस्पति यहाँ पर पाई जाती है और मानसूनी वन भी यहाँ पर पाए जाते हैं। ठीक है, उसके अलावा सुल्तानपुर जो पक्षी विहार है वो भी यहीं पर विकसित हुआ है। कुरुक्षेत्र हिसार में हिरणों के संरक्षण के लिए राजकीय उद्यान भी बनाए गए हैं। ठीक है, तो ये हमारे किस कौन सा मैदान है, हरियाणा का मैदान है जो पंजाब वाले क्षेत्र से ही लगा हुआ है। सिंचाई की बात करें तो ये बहुत अच्छा सिंचित क्षेत्र है, 84% सिंचित क्षेत्र आ जाता है, लेकिन कुल क्षेत्र, कुल सिंचित क्षेत्र में ये क्या है, छोटा है, कुल सिंचित क्षेत्र में ये छोटा आ जाता है। ठीक है, यहाँ पर सिंचित क्षेत्र इसका भी अच्छा खासा है, है ना। सिंचित क्षेत्र की बात करें तो इसका भी सिंचित क्षेत्र है। कृषि प्रधान राज्य हमने पहले ही बता दिया, नहरों से सिंचाई बहुत ज़्यादा होती है। ठीक है, यहाँ पर भी कैसी मिट्टियाँ पाई जाती है, यहाँ पर भी क्षारीय मृदा पाई जाएगी। ठीक है, तो लगभग 75% हिस्सा क्या है इसका लगा हुआ है पशुपालन में संलग्न है। ठीक है, उसके अलावा खाद्यान्नों पर, है ना, कुल भूमि के 60% भाग पर ही उत्पादन किया जाता है। देखो यहाँ पर सिंचित क्षेत्र तो ज़्यादा है, सिंचित क्षेत्र किसकी सिंचाई होगी, सिंचाई किसकी होगी? जिसमें कृषि की जाती है। यदि हम हरियाणा को बात करते हैं तो कितना 60 प्रतिशत हिस्सा, मतलब ये हिस्से में क्या कर रहे हैं हम, कृषि कर रहे हैं, और ये वाला जो 40 प्रतिशत हिस्सा है ये खाली पड़ा हुआ है। ठीक है, मैंने उल्टे वाले क्षेत्र में बना दिया, ये वाला क्षेत्र खाली पड़ा रहेगा। क्यों? क्योंकि ये राजस्थान से लगा हुआ है। ये वाले क्षेत्र में इतनी क्या हो जाती होती है, कृषि की जाती है। ये कृषि का प्रमुख क्षेत्र और यही सिंचित क्षेत्र है। तो मतलब सिंचित क्षेत्र कुल कृषि का कितना प्रतिशत क्षेत्र, चौरासी प्रतिशत क्षेत्र अच्छा खासा सिंचित है। जबकि पंजाब में ऐसी स्थिति हमको देखने को नहीं मिल रही थी। पंजाब का मैक्सिमम एरिया क्या है, सिंचित क्षेत्र के अंतर्गत आ जाता है। हिसार में कृषि विश्वविद्यालय निरंतर अनुसंधान और कृषकों के लिए लाभ लेकर आता है। ठीक है, गेहूं, चना, गन्ना, जौ, रबी, रबी की फसलें, चावल, ज्वार, मक्का, खरीफ, है ना, खरीफ की फसलें ये यहाँ पर ली जाती है। आगे की तरफ बात करें तो पशुपालन में बात करें तो यहाँ पर हरियाणवी नस्लें, सीधे सीधे बोला जाता है हरियाणवी नस्लों की गाय, है ना, मुर्रा गाय, ठीक है, मुर्रा भैंसें, है ना, ये सब मुर्रा भैंसें ये सब पाई जाती है इस क्षेत्र में। और अच्छा दुग्ध उत्पादन वाला क्षेत्र है, है ना, दुग्ध उत्पादन यदि बात करें तो इस क्षेत्र में अच्छा खासा दुग्ध उत्पादन वाला क्षेत्र बना हुआ है। मुर्गी पालन क्षेत्र केंद्र भी बना हुआ है। यमुना घग्गर के जलाशय में मत्स्य पालन भी बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पर होता रहता है। तो जीवों के लिए, पशुपालन के लिए बहुत अच्छी स्थिति यहाँ पर बनी हुई है। उद्योगों के बारे में बात करें तो मतलब उद्योगों के साधन क्या है, कम विकसित है, है ना, सामान्य रूप से ही विकसित है, है ना। तो 1970 में हरियाणा देश, देश का पहला राज्य बना। कहाँ पर? नाइनटीन हरियाणा देश का पहला राज्य बना जिसके गांव विद्युतीकृत थे, मतलब अच्छी खासी विद्युतीकरण यहाँ पर हुआ। मतलब ये फैक्चुअल चीज़ें हैं, है ना। थोड़ा सा आप यदि कोई ऐसे लिखे, है ना, मेंस के हिसाब से ऐसे लिखे, और यदि प्री के हिसाब से कोई फैक्चुअल चीज़ आती है तो आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, पानीपत, सोनीपत, गुड़गांव, फरीदाबाद, रोहतक, है ना, भिवानी, ये औद्योगिक केंद्र है इसके, है ना। अब देखो जो हमारा 40 प्रतिशत हिस्सा बच जाता है ये औद्योगिक क्षेत्र में ही आ जाता है। कुछ कुछ क्षेत्र यहाँ पर औद्योगिक और रिहायशी क्षेत्रों में बदल जाता है। ठीक है, एटलस साइकिल का कारखाना कहाँ पर आपको दिखाई देता है? सोनीपत में एटलस साइकिल का कारखाना दिखाई आपको देता है। ठीक है, बहुत सारी, बहुत मतलब इतनी चीज़ें मैं आपको यहाँ पे बता दूंगा कि मतलब आपको लगेगा कि अरे दिमाग ना ही फट जाए हमारा, है ना। चलिए अब यहाँ से बात करते हैं परिवहन में पक्की सड़कों की बहुत अच्छी व्यवस्था है। अम्बाला, रोहतक, है ना, रोहतक और भी बाकी जितने भी क्षेत्र है, तो यहाँ से रेल मार्ग आपको दक्षिण भारत तक मिलता है, कर्नाटक तक, है ना। अम्बाला के, रोहतक के, कर्नाटक के, ये सब रेल मार्ग यहाँ से मिलते हैं, है ना। उसके अलावा हवाई पट्टी भी दिखाई देती है, कहाँ पर? हिसार में, है ना, हवाई पट्टियाँ भी मुख्य रूप से दिखाई देती है।
ठीक, अब आ जाते हैं हम बीच वाले मैदान में, है ना। अभी तक तो हम किस तरफ चल रहे थे, पश्चिमी मैदान की बात कर रहे थे। अब आ जाते हैं हम किसमें, पूर्वी मैदान की तरफ बात कर लेते हैं। तो देखिए मध्य और पूर्वी मैदान हमारा, ये मध्य वाला क्षेत्र आ गया और ये थोड़ा सा पूर्व में चले गया। मध्य पूर्व वाले मैदानी क्षेत्र की बात करें जिसमें कौन कौन से क्षेत्र आ रहे हैं, यूपी आ रहा है, बिहार आ रहा है और पश्चिम बंगाल आ रहा है। यूपी, बिहार और पश्चिम बंगाल वाला क्षेत्र जो मैंने यहाँ पर बताया है उसी को नीचे निकाल कर रख दिया। यही गंगा का मैदान है। कौन सा मैदान है? गंगा का मैदान है। और गंगा के मैदान की विशेषता बोले तो ये बहुत चौड़ा है ना। गंगा के मैदान की विशेषता की बात करें तो ये अच्छा खासा चौड़ा है ना, उपजाऊ, चौड़ा, उपजाऊ, लंबा, समतल, समतल मैदान है, है ना। ये सब उसकी विशेषताएं प्रमुख रूप से आ जाती है। ठीक है, लंबाई की बात करें तो लगभग 1400 किलोमीटर लंबा है। ठीक है, चौड़ाई की बात करें तो कितना, 300 किलोमीटर कितना है, 300 किलोमीटर चौड़ा है ये। पूरी चौड़ाई में बात करें तो यूपी में अच्छी खासी चौड़ाई दिखाई दे रही है, बिहार में भी चौड़ाई दिखाई दे रही है, और फिर पश्चिम बंगाल का ये क्षेत्र भी क्या है, पूरा मैदानी क्षेत्र, डेल्टा वाला क्षेत्र भी यहाँ पर बना हुआ है। ठीक है, तो शिवालिक पहाड़ से लेकर कहाँ तक, शिवालिक पर्वत से लेकर हमारा प्रायद्वीपीय पठार तक ये विस्तृत विस्तृत क्षेत्र हमारा बना हुआ है। ठीक है, बात करें तो ये बहुत बड़ा क्षेत्रफल लेकर आता है। उपजाऊ मैदान के परिप्रेक्ष्य में ये बहुत बड़ा क्षेत्रफल कवर करता है, 3.5 लाख वर्ग किलोमीटर, है ना, 3.5 लाख वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल ये कवर करता है। ठीक है, इसको अन्य तीन भागों में विभाजित किया जाता है। ठीक है, तीन भाग में इसके बता देता हूं, upper Ganga plain, lower Ganga plain, plain sorry यहाँ पर आ जाएगा middle Ganga plain, middle Ganga plain और नीचे लोअर गंगा प्लेन। ठीक है, अपर की बात करें तो ये अपर गंगा प्लेन यहाँ तक आ जाता है, फिर उसके बाद मिडिल गंगा प्लेन यहाँ तक आ जाता है और ये लोअर गंगा प्लेन पश्चिम बंगाल में आ जाता है। ठीक है, उन्हीं के बारे में, विशेषताओं के बारे में हम यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे पहले ऊपरी गंगा का मैदान की बात कर लेते हैं। तो ऊपरी गंगा का मैदान यूपी में आता है। यूपी में कहाँ से लगा हुआ है ये? यूपी में लगा हुआ है उत्तराखंड से शुरू होता है और यहाँ पर यूपी के बीच वाले क्षेत्र तक थोड़ा सा, मतलब लगभग यूपी का कितना प्रतिशत हिस्सा कवर कर लेगा। अपर गंगा का मैदान की बात करें तो लगभग ये 70% हिस्से को यूपी के कवर करता है। कौन सा? पश्चिम यूपी, पश्चिमी यूपी के 70% हिस्से को ये कवर कर लेता है। ठीक है, दिल्ली, अंबाला, कटक, यमुना, ठीक है, यमुना नदी है ना। तो पूर्व में 100 मीटर है ना समोच्च रेखा यहाँ पर दिखाई देती है और 100 मीटर क्या दिखाई देती है, समवर्षा रेखा। समोच्च रेखा मतलब एक समान वर्षा, सॉरी समोच्च रेखा एक समान ऊंचाई वाले, समोच्च मतलब एक समान ऊंचाई वाले, और समवर्षा रेखा मतलब कौन से हो जाते हैं, ऐसे क्षेत्र जहां पर एक समान वर्षा होती है। ठीक है, तो इसको क्या बोलेंगे, आइसो आइसोहाइट और ये हो जाएगा आइसोहाइप, है ना, आइसोहाइप और आइसोहाइट, ठीक है। 300 मीटर समोच्च रेखा निर्धारित की गई है, ठीक है। उस, उसमें गढ़वाल क्षेत्र आ जाता है, कुमाऊं क्षेत्र आ जाता है, ठीक है। ये क्षेत्र इसको क्या कर देते हैं, अलग अलग कर देते, ठीक है। ये यमुना नदी वाला क्षेत्र हमारा आ जाता है, ठीक है, और बुंदेलखंड के पठार तक वहां तक जाता है। कहाँ से शुरू हो रहा है, यमुना वाले क्षेत्र से शुरू हो रहा है। तो ये यमुना वाला क्षेत्र हमने यहाँ से देख लिया, यमुना यहाँ से एंटर करती है दिल्ली के पास में से, और ये बुंदेलखंड वाला क्षेत्र हो गया यूपी और मध्य प्रदेश का लगा हुआ क्षेत्र, बुंदेलखंड तक ये जाता है। अक्षांशीय स्थिति की बात करें तो 25 डिग्री 15 मिनट से लेकर, है ना, 30 डिग्री 17 मिनट, ठीक है। ये कौन सा है, उत्तरी अक्षांश। और देशांतर की बात करें तो 75 डिग्री 5 मिनट से लेकर 82 डिग्री 21 मिनट पूर्वी देशांतर तक ये मौजूद है। इसको इतना ज़्यादा याद नहीं रखेंगे तो चलेगा, बस वो मैंने डाटा वाइज वहाँ पर लिख रखा है। चलिए अब इन्हीं मैदानों को क्या करते हैं, वापस से अन्य हिस्सों में विभाजित करते हैं। तो हमारा ये किसका भाग चल रहा है, ऊपरी गंगा का मैदान, है ना, ऊपरी गंगा का मैदान है ना। ऊपरी गंगा के मैदान को ही किसमें विभाजित करते हैं, रोहिलखंड का मैदान, ठीक है, रोहिलखंड का मैदान। रोहिलखंड का मैदान कहाँ कहाँ से आता है, ये आता है गंगा से लेकर गोमती के मध्य, ठीक है। ये हो गई गंगा, यहाँ से गंगा आ गई और इधर से आ गई गोमती। तो गंगा गोमती के मध्य ये जो मैदान मौजूद है हमारा कौन सा है, रोहिलखंड का मैदान है, ठीक है। या फिर तराई संलग्न भाग या फिर रोहिल नामक अफगानी जनजाति के कारण इसको क्या रखना, नाम रख दिया, रोहिलखंड रखा, रख दिया, ठीक है। कौन सी जनजाति है, रोहिला नामक अफगानी जनजाति के कारण इसका नाम क्या रख दिया गया, रोहिलखंड रख दिया गया। वर्षा की बात करें तो यहाँ पर वर्षा 90 से 100 सेंटीमीटर हो जाती है, बाढ़ प्रभावित क्षेत्र आ जाता है, ठीक है, बाढ़ प्रभावित क्षेत्र पूरी तरीके से हो जाता है। यहाँ मुख्यतः कितनी, 100 सेंटीमीटर है ना, 100 मीटर, ठीक है। यहाँ पर रेत की जो परत है, है ना, 100 मीटर ऐसी ऊंची मानी जाती है। मुख्यतः यहाँ पर सैंडी इलाका या रेतीला इलाका है जो थोड़ा ऊंचा होता है, लेकिन ये कौन सा है, कैसा इलाका है, बांगर, ये बांगर रीजन है, है ना, बांगर रीजन है। और जैसे जैसे नीचे उतरेंगे हम, है ना, इन गंगा के प्लेन से हम नीचे उतरेंगे, मध्य गंगा और निचली गंगा, तो यहाँ बांगर मिलता है। मध्य गंगा में कौन सा मिलेगा, खादर बांगर दोनों मिलेगा, और फिर उसके नीचे कौन सा मिलेगा, बांगर मिलेगा, ठीक है। मैदान का सर्वोच्च बिंदु कहाँ पर है, मुरादाबाद में है, 290 मीटर की बात हो रही है ये, ठीक है। फिर गंगा यमुना का दोआब क्षेत्र, गंगा यमुना दोआब, दोआब को मैं पहले भी बता चुका हूं कि दोआब क्षेत्र मतलब दो नदियों के मिलन का बीच का स्थल, ये दोआब क्षेत्र होता है। इधर से गंगा आ रही, इधर से यमुना आ रही, और ये जहां पर मिल जाती है उनके बीच का क्षेत्र दोआब, और इसको क्या बोलते हैं, प्रयाग। ये कौन सा क्षेत्र हो गया, प्रयाग। तो गंगा यमुना के बीच का जो क्षेत्र है, है ना, वही क्या कहलाएगा, दोआब क्षेत्र कहलाएगा।
यहाँ पर 100 सेंटीमीटर है ना, 100 सेंटी सॉरी 100 मीटर से युक्त मृदा प्राप्त होती है। मतलब यहाँ पर 100 मीटर ऊंचाई पर मृदा आपको प्राप्त होती है। मतलब <clears throat> ये थोड़ा सा निचला मैदान है, थोड़ा सा हम कहाँ पर आ चुके, नीचे की तरफ आ जाते हैं। गन्ने की कृषि के लिए बहुत ज़्यादा उपयुक्त है, जल धारण क्षमता अच्छी खासी है, यहाँ पर बहुत अच्छा खासा जल मिलता है। ये दोआब क्षेत्र होते हैं, ठीक है, अत्यंत, ठीक है, फिर अत्यंत उपज एवं वर्षा है ना, परंतु नहरों का विकास यहाँ पर क्या हुआ है, समुचित हुआ है, ठीक है। वर्षा यहाँ पर कितनी होती है, 75 से 90 सेंटीमीटर होती है, यहाँ पर से करो, है ना, कितनी होती है, 75 से 90 सेंटीमीटर यहाँ पर इस क्षेत्र में वर्षा देखी जाती है और सिंचाई के लिए भी बढ़िया क्षेत्र आ जाता है। फिर उसके बाद आते हैं चंबल और यमुना की उत्खात भूमि, तो ये मध्य प्रदेश लगा हुआ है, ये लगा मध्य प्रदेश, और यहीं से ये उत्खात भूमि क्षेत्र यहाँ पर यमुना चंबल वाला क्षेत्र आ जाता है। यहीं से यमुना निकलती है जाना पाव से, और यहाँ पर सॉरी यहाँ से निकलती चंबल है ना, सॉरी चंबल निकलती है और यहाँ से मध्य प्रदेश में जाती है, मध्य प्रदेश और यूपी की भी सीमा बनाती है और यमुना में मिल जाती है। यमुना आ रही है इस तरफ से, दिल्ली से बहती हुई आती है और यहाँ मिलती है। गंगा आती है, गंगा भी यहाँ पर मिल जाती है, ठीक है, चंबल इसके पहले मिल जाती है, फिर गंगा से आगे की तरफ मिलती है, ठीक है, तो यहाँ पर मिलता है प्रयागराज, प्रयागराज या इलाहाबाद यहाँ पर बन जाता है। तो ये क्षेत्र जो है ये उत्खात भूमि क्षेत्र है, मध्य प्रदेश और राजस्थान और यूपी के बीच वाला क्षेत्र जो है वही क्या है, उत्खात भूमि क्षेत्र यहाँ पर कहलाता है, ठीक है। यहाँ पर बड़े बड़े बीहड़ क्षेत्र बने हुए हैं, ठीक है, और यहाँ पर बड़े बड़े गड्ढे वाली भूमि बनी हुई है जिन्हें क्या बोलता है, रिवाइंस या फिर बीहड़ के नाम से जाना जाता है, ठीक है। ये बिल्कुल विकसित क्षेत्र नहीं है, वर्षा भी बहुत कम होती है, है ना। तो कितनी वर्षा सेंटीमीटर होती है, 70 से 80 सेंटीमीटर यहाँ पर वर्षा देखी जाती है। तो मतलब ये कम वर्षा वाला क्षेत्र है। अपरदन ज़्यादा है। नदी कौन सा अपरदन करती है, उत्खात भूमि में गली अपरदन करती है, गली अपरदन, अवनालिका अपरदन भी इसको बोलते हैं, अवनालिका, अवनालिका अपरदन है ना, गली अपरदन या फिर अवनालिका अपरदन यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। तो नदी कौन सी है, चंबल है, जो किसकी सहायक है, जो है यमुना की सहायक, और उसकी सहायक नदियां भी उसके साथ में अपरदन का कार्य यहाँ पर करती है। आगे बात करें तो भौतिक दशाएं बात कर रहे हैं हम ऊपरी गंगा के मैदान की। किसकी बात कर रहे हैं, ऊपरी गंगा के मैदान की। इस वाले मैदान की हम दशा के बारे में बात कर रहे हैं। दशा कौन सी है, ऊपरी गंगा के मैदान की सिर्फ, ठीक है। मैदान एक समतल प्राय मैदान है, है ना, समतल प्राय मैदान यहाँ पर दिखाई देता है। प्राय मैदान मतलब क्या हो जाता है, एकदम समतल स्थलाकृति सीधी सीधी हमारी यहाँ पर बनी बनी हुई है, ठीक है। यहाँ पर बीच में खादर बांगर के उत्खात क्षेत्र मिलते रहते हैं हमको, है ना। इस वाले क्षेत्र में ज़्यादातर क्या मिलेंगे, बांगर, यहाँ पर बांगर मिलेगा और थोड़ा सा नीचे आते जाते हैं तो यहाँ पर खादर बांगर दोनों मिलते हैं, क्योंकि ये क्षेत्र क्या हो चुका है, जलोढ़ के जमाव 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 से क्या हो चुका है, ऊंचा हो चुका है। अभी हमने देखा कि वहां पर औसत ऊंचाई कितनी है, 300 मीटर है हिमालय तलहटी क्षेत्रों में, ठीक है, 300 मीटर की ऊंचाई देखने को मिलती है, जिससे क्या होता है, यहाँ पर ऊंचे क्षेत्र बन जाते हैं और वो बांगर क्षेत्र कहलाते हैं, ठीक है। सामान्य ऊंचाई हमने यहाँ पर बता दी है ना, 100 से 270 मीटर की ऊंचाई यहाँ पर सामान्य रूप से पाई जाती है। तो यमुना, गंगा, रामगंगा, है ना, नदियाँ कौन कौन सी है यहाँ पर, यमुना नदी है, गंगा नदी है, रामगंगा नदी है और उसके अलावा घाघरा नदी यहाँ से प्रवाहित हो जाती है और यहीं पर उत्खाद को यहाँ पर समेट कर ला देती है, ठीक है। ये सामान्य रूप से कैसा है, अधिक उपजाऊ है, है ना, स्वाभाविक रूप से क्या उपजाऊ है, क्योंकि बांगर वाला क्षेत्र भी बन रहा है, खादर वाला भी यहाँ पर क्षेत्र बन रहा है, लेकिन नदियों द्वारा सिंचित है, नदियों द्वारा सिंचित है। नदी यहाँ पर अच्छी खासी आ रही है, यमुना, गंगा, रामगंगा। रामगंगा कहाँ पर है, कन्नौज में मिलती है गंगा से, ठीक है। तो ये क्षेत्र क्या हो जाते हैं, ये उपजाऊ क्षेत्र बन जाते हैं पानी की अच्छी व्यवस्था के कारण, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अपवाह क्षेत्र की बात करें तो अपवाह क्षेत्र क्या है, गंगा नदी का भाग है, ये ऊपरी भाग है, गंगा नदी का ऊपरी भाग क्षेत्र आ जाता है। यमुना, घाघरा, शारदा, सरयू, काली, है ना, काली, गोमती, ये क्षेत्र, ये नदियां इसके अंदर आगे की तरफ मिलती है। आगे यदि बात करें तो ये क्षेत्र में, ये वाले क्षेत्र की हम बात करें, इस क्षेत्र में नदियों का क्षेत्र की हम बात करें तो घाघरा, शारदा, सरयू, है ना, काली, ये सब नदियां कहाँ पर मिल जाती है, इसके निचले वाले आगे की तरफ हम बढ़ जाए तो उसमें मिलती है। सभी नदियां उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर बहती हुई नजर आती। उत्तर पश्चिम से उत्तर पश्चिम मतलब सभी नदियां ऐसी बह रही है। नदियों का बहने का तरीका कैसे, उत्तर पश्चिम से कहाँ पर, दक्षिण पूर्व की ओर। समझ में आया, उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर ये नदियां बहती रहती है। शिवालिक से निकलती है, है ना, और भी छोटी छोटी नदियां हैं जो शिवालिक से निकलती है, उनके बारे में बताया गया है। तराई में भांबर और कौन से तराई क्षेत्र बन जाते हैं, तराई और भांबर क्षेत्र यहाँ पर दिखाई देते हैं, ठीक है। काली गोमती नदी यहाँ पर भी दिखाई देती है। काली नदी यहाँ कहाँ दिखाई देती है, जहाँ पर नेपाल और ये क्षेत्र बन रहा है। इसके आगे कौन सी दिखाई देती है, गोमती, है ना, घाघरा, शारदा, ये नदियाँ यहाँ पर दिखाई देती है। सुदूर उत्तर में बात करें तो यमुना, गंगा, रामगंगा और घाघरा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, जलवायु की बात कर ले तो ये जो मैदान है, है ना, पंजाब मैदान और अर्ध मध्य गंगा मैदान के मध्य स्थित उप आर्द्र प्रदेश है। उप आर्द्र प्रदेश का मतलब क्या हो जाता है कि यहाँ पर वर्षा काल में अच्छी खासी आर्द्रता रहती है, लेकिन जैसे ग्रीष्मकाल, ग्रीष्म ऋतु आती है तो यहाँ पर आर्द्रता की मात्रा क्या हो जाती है, कम हो जाती है। सा, सामान्य स्थिति कैसी होती है, शुष्क होती है, क्योंकि ये भी लगा हुआ क्षेत्र है किससे, यहाँ से, राजस्थान से लगा हुआ क्षेत्र ही आ जाता है, राजस्थान से लगा हुआ क्षेत्र है, इसलिए यहाँ पर लू की स्थिति भी बन जाती है, लू भी यहाँ पर अधिकांशतः देखी जाती है, इसीलिए ये शुष्क क्षेत्र बन जाता है। ठीक है, ग्रीष्म ऋतु में गर्म लू चलती है और शीत ऋतु में ठंडी पवनें चलती है। ठंडी पवनें हिमालय से आती है और दक्षिण से, पश्चिम से क्या आती है, लू आती है। वर्षा का वितरण की बात करें तो 60 सेंटीमीटर की वर्षा हमने इसके पहले उत्तर की ओर जाते जाते वर्षा का मात्रा क्या देखी हुई है, बढ़ती हुई देखिए। उत्तर की ओर जाते जाएंगे तो वर्षा क्या हो जाएगी, वितरण बढ़ता जाता है। पश्चिमी विक्षोभ से भी ये वर्षा ग्रहण करते हैं, है ना। वर्षा के वितरण में बात करें तो पश्चिमी विक्षोभ, पश्चिमी विक्षोभ मतलब क्या हो जाता है, पश्चिम से आने वाले चक्रवात, पश्चिम से आने वाले चक्रवात जो क्या करते हैं, जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर वाले क्षेत्र, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उत्तराखंड और पंजाब, हरियाणा, इन क्षेत्रों में वर्षा करते हैं, बर्फबारी करते हैं, वही क्या कहलाते हैं पश्चिमी विक्षोभ। ये विक्षोभ ये एक चक्रवाती प्रकार के वर्षा को लेकर आते हैं। प्राकृतिक वनस्पति में बात करें तो प्राकृतिक वनस्पति है ना, यहाँ पर कम क्षेत्र में प्राकृतिक वनस्पति यहाँ पर पाई जाएगी। वर्तमान में केवल 7.5% भाग पर ही वनस्पति, ठीक है। देखो कितनी कम वनस्पति है, क्योंकि यहाँ पर घास के मैदान अच्छे खासे हैं, घास के मैदान की विशेषता यहाँ पर अच्छी है, इसीलिए यहाँ पर प्राकृतिक वनस्पति क्या है, कम है। ठीक है, परिवहन के लिए मार्गों की अच्छी खासी व्यवस्था हो जाएगी। ठीक है, फिर वन क्षेत्र को साफ कर दिया गया और उसके साथ में क्या हो गया है, कृषि क्षेत्र को ज़्यादा बढ़ावा दिया गया है। इसी क्षेत्र में तराई को, है ना, तराई, तराई क्षेत्र को किसमें बदल जा, बदला जा रहा है, कृषि क्षेत्र में। तराई क्षेत्र को किसमें बदल रहे हैं, कृषि क्षेत्रों के रूप में निर्मित किया जा रहा है। ठीक है, उद्यम की बात करें तो उद्यम कितने हैं, उद्यम कम से कम, कम क्षेत्रों में यहाँ पर उद्यम आपको मिलते हैं, है ना, क्योंकि जो उद्यम लगे होंगे वो कृषि आधारित भी होंगे, है ना। कृषि इस प्रदेश के निवासियों का मुख्य उद्यम है, है ना, तो कृषि वाले क्षेत्र के उद्यम यहाँ पर बनेंगे। तो 85% खाद्यान्न व दालें, है ना, खाद्यान्न व दालें बोए जाते हैं। खाद्यान्न व दालें क्या होते हैं, बोई जाती हैं यहाँ पर। और लगभग 8% क्षेत्र में गन्ना, शेष भाग पर तिलहन, कपास, सब्जी और ये सब चीज़ें यहाँ पर उगाई जाती है। यदि हम बात करें गन्ना, गन्ना, गन्ना उत्पादन में यूपी क्या है, नंबर 1 पर है। गन्ना उत्पादन में यूपी क्या है, नंबर 1 पर है। उसके अलावा फल उत्पादन में भी वर्तमान स्थिति में नंबर 1 स्थिति में आ चुका है यूपी। यूपी में अच्छी खासी ग्रोथ हुई है, नहीं तो पहले महाराष्ट्र हुआ करता था नंबर 1, है ना, लेकिन अब नंबर 1 पर कौन है, फल उगाने में, फल की मात्रा बढ़ाने में यूपी नंबर 1 पर मौजूद है। आगे बात करें खनिज पदार्थ, तो ये भी क्षेत्र कैसा है, ये भी क्षेत्र वही हिमालय तलहटी क्षेत्र है, इसलिए खनिजों की मात्रा यहाँ पर लगभग ना के बराबर पाई जाएगी। ठीक है, लगभग ना के बराबर पाई जाएगी। कुछ ऐसे खनिज जो उन सिलिका और रेत से निकलते हैं, चूने हो गया, चूना हो गया, थोड़ा बहुत अन्य खनिज हो गए, फास्फेट हो गया, ठीक है, तो ये सब चीज़ें यहाँ से मिलती है। जल विद्युत शक्ति यहाँ पर अच्छी खासी है, क्योंकि यहाँ पर नदियाँ हैं और पर्वतों से निकलने वाली नदियों को रोक कर वहाँ पे, अ, बांध बनाए गए हैं। उसके अलावा यदि मैं बात करता हूँ तो कुछ परियोजना ऐसी चल रही है जो हमारी किसके साथ में है, हमारे नेपाल के साथ में चलने वाली कुछ परियोजना है, और वो परियोजना हमारे इस क्षेत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है।
है ना। जैसे टकनपुर परियोजना, टकनपुर परियोजना यूपी, नेपाल मतलब भारत और नेपाल की संयुक्त परियोजना है, उससे जल विद्युत भी मिलती है, उससे सिंचाई के लिए जल भी मिलता है, ठीक है। और उसके अलावा यदि बात करें तो शक्ति गृह हमारे बहुत लगाए गए हैं और ये यूपी, दिल्ली, है ना, इनकी शक्ति को बढ़ाते हैं, ठीक है। उद्योग की बात करें तो यहाँ पर लघु उद्योग, है ना, और मध्यम उद्योग ज़्यादा पाए जाते हैं, क्योंकि पहला कृषि का क्षेत्र है, दूसरी, दूसरा क्षेत्र बात करें खनिज नहीं पाए जाते। खनिजों के लिए सबसे अच्छी स्थिति क्या है कि वहाँ पर कच्चा माल भी मिले, वहाँ पर परिश्रम करने वाले जो मजदूर है वो भी सस्ते मिले, ठीक है। लेकिन मजदूर किसमें लगे हुए हैं, कृषि में लगे हुए हैं, तो यहाँ पर मजदूरी वहाँ पर कम होगी, है ना, उद्योगों में मजदूरी कम मिलेगी, इसीलिए क्या हो जाएंगे, कृषि में ही ज़्यादातर लगे हुए, लोगों के पास अपनी ज़मीन है, कृषि करते हैं, ज़्यादातर चीज़ें वैसी है, तो कम उद्योग होते हैं। लेकिन बड़े उद्योग भी यहाँ पर कुछ क्षेत्रों में, क्योंकि इससे लगा हुआ क्षेत्र यहाँ पर नोएडा आ जाता है, है ना, यूपी के पास में लगा हुआ क्षेत्र नोएडा है, और नोएडा पूरी तरीके से औद्योगिक केंद्र बन चुका है, बहुत बड़ा औद्योगिक केंद्र बन चुका है नोएडा, जिसमें बहुत बड़े सूती वस्त्र उद्योग, इंजीनियरिंग, चमड़ा, ऊन, तेल, शोध शोधशालाएं, इलेक्ट्रॉनिक्स, पेट्रो पेट्रोकेमिकल, उर्वरक, वाहन, कांच आदि उद्योगों को यहाँ पर डेवलप कर लिया गया है। तो मतलब कहाँ पर, पश्चिमी यूपी में ही उद्योग है, बाकी पूरा पूरा क्षेत्र क्या है, कृषि प्रधान क्षेत्र होता है। परिवहन की बात करें तो परिवहन बहुत ही अच्छा परिवहन हमको यहाँ पर देखने को मिलता है। राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई बोले तो ये बहुत अच्छे खासे राष्ट्रीय राजमार्ग है। रेल मार्ग की लंबाई बोले तो यहाँ पर रेल मार्ग की लंबाई भी बहुत अच्छी है। ग्रैंड ट्रंक रोड यहीं से शुरू होता है, दिल्ली से लेकर कहाँ तक, पंजाब तक का क्षेत्र हमको देखने को मिलता है। तो राष्ट्रीय राजमार्ग भी बढ़िया बने हुए हैं यहाँ पर। फिर उसके अलावा अन्य क्षेत्र भी यहाँ पर बढ़िया तरीके से बने हुए हैं, ठीक है। अब आ जाते हैं कौन से, मध्य गंगा के मैदान में। मध्य गंगा के मैदान वाले क्षेत्रों को हम देखते हैं। स्थिति विस्तार की बात करें तो क्या है, ये कहाँ पर आ जाएगा। अब मध्य गंगा के मैदान को पहले यहाँ पर हम देख लेते हैं। तो मध्य गंगा का मैदान ये हमारे इस क्षेत्र में, मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर जो हमको नदी दिखाई देगी, है ना, वहाँ पर ये क्षेत्र हो गया और ये बिहार वाला क्षेत्र हो गया। बिहार को पूरा मध्य गंगा का मैदान कवर करता है, बिहार वाले क्षेत्र को, मतलब यूपी का कौन सा पूर्वी हिस्सा और पूर्ण संपूर्ण बिहार, यूपी का पूर्वी हिस्सा और संपूर्ण बिहार वाला क्षेत्र जो आ जाता है कौन से मैदान में आ जाता है, मध्य गंगा के मैदान में आ जाता है। मतलब पश्चिमी सीमा की हम बात करें वहां से प्रारंभ होगा और उत्तरी, है ना, उत्तरी मैदान में आरंभ होता है, ठीक है। तीस मीटर, ठीक है, यदि बात करें तो कितना है पूर्व में, पूर्व में तीस मीटर और कोसी तथा दक्षिण में पिचहत्तर मीटर, है ना, समोच्च रेखा आती है। तो समोच्च रेखा को ना भी याद करेंगे तो भी हमको कोई दिक्कत नहीं है। उत्तर की तरफ जाएंगे तो 300 मीटर की समोच्च रेखा हमको मिलेगी। अंतर्राष्ट्रीय सीमा किसके साथ लग रही है? नेपाल के साथ में। अंतर्राष्ट्रीय सीमा हमारी किसके साथ टच हो रही है? उत्तर में, नेपाल में, जहाँ पर 300 मीटर समोच्च रेखा है, जहाँ पर क्या हो जाता है, शिवालिक हिमालय वहाँ पर मौजूद होता है, ठीक है। दक्षिण में सीमा और फिर उसके बाद पश्चिम में वर्षा की बात करें, है ना, पश्चिम में वर्षा की बात करें तो 100 सेंटीमीटर की वर्षा हमको यहाँ पर दिखाई देती है, ठीक है। और समोच्च रेखा को नहीं भी याद करेंगे तो ठीक रहेगा। तो अब कहाँ से शुरू हो रहा है, यदि ये इसकी स्थिति की बात करें तो दक्षिण की सीमा, दक्षिण की सीमा जो शुरू होती है कहाँ पर है, छोटा नागपुर के पठार से शुरू होती है और कहाँ तक जाती है, विंध्याचल पठार तक जाती है। विंध्याचल पठार मतलब विंध्याचल का जो भांडेर श्रेणी है, है ना, विंध्याचल की जो भांडेर श्रेणी आ जाती है वहीं तक इसका विस्तार देखा जाता है। क्योंकि आगे की तरफ बिहार में क्या जाएगा, बिहार में आगे हिस्सा किसका जाएगा, विंध्याचल का जाएगा, जाकर जो कहाँ तक जाएगा, सासाराम तक जाएगा, ठीक है। चलिए अब इसको फिर से तीन भागों में विभाजित किया जाता है, ठीक है, तीन भागों में विभाजित करते हैं, देखते हैं कौन कौन से भाग है। सबसे पहला है अवध का मैदान, कहां से, गोमती और घाघरा नदी के बीच में, ठीक है। यहाँ पर आ गई कौन सी, घाघरा, और ये हो गई कौन सी, गोमती नदी, है ना, घाघरा और गोमती नदी, ये घाघरा हो गई और ये गोमती नदी हो गई। इन दोनों के बीच वाला क्षेत्र क्या, बीच वाला क्षेत्र आ जाएगा, वो क्या हो जाएगा, अवध का मैदान, है ना, अवध का मैदान, ठीक है। अब मिथिला का मैदान क्या हो जाएगा, वही वाला हमारा क्षेत्र मिथिला, है ना, आपको पता ही है मिथिला वाला मैदान कौन सा हो जाएगा। इसके आगे का घाघरा और कोसी, घाघरा और कोसी, कोसी नदी यहीं पर ही प्रवाहित होती है, तो ये मिथिला का मैदान हो गया, ठीक है। ये कौन सा हो गया, अवध का मैदान हो गया, है ना, यहाँ पर नाम लिखते चलते हैं, ये अवध का मैदान हो गया, ये वाला क्षेत्र हो गया मिथिला का मैदान। यहाँ पर मैं आपको हाईलाइट भी कर देता हूँ, उससे और चीज़ें क्लियर हो जाएगी, है ना। एक हिस्सा ये रहा और एक हिस्सा ये रहा, इसको अन्य किसी कलर से कर देते हैं जिससे आपको समझ में आ गई। ये मैदान हो गया हमारा अवध, फिर ये मैदान हो गया हमारा मिथिला, ठीक है। उस समय देखो ये पुराने प्राचीन नाम है, इसलिए ये यूपी बिहार दोनों क्षेत्र को समाहित करते हुए लेकर चलते हैं, ठीक है, क्योंकि उस समय तो नहीं पता था ना यूपी कहाँ से शुरू होगा, बिहार कहाँ से शुरू होगा, ठीक है, इसीलिए। अब ये जो हमारा कौन सा मैदान है, मिथिला का मैदान है, ये बहुत सारी नदियों के मार्ग परिवर्तन वाले क्षेत्र में आ जाता है, मार्ग परिवर्तन में आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सी नदी है, कोसी, कहाँ गई हमारी कोसी नदी, ये रही हमारी कोसी नदी, जो मार्ग परिवर्तन करने वाली नदी है और इसे बोला जाता है बिहार का शोक, ठीक है। और तराई क्षेत्र में वर्षा की बात करें, है ना, तराई क्षेत्र में वर्षा की बात करें तो 125 सेंटीमीटर यहाँ पर वर्षा होती है और तालाब झीलों की प्रचुरता के कारण प्राकृतिक रूप से मछलियाँ उपलब्ध हो जाती है। तालाब झीलें यहाँ पर अच्छी खासी मिलती है। मगध के मैदान की बात करें, ठीक है, मिथिला का मैदान हो गया, अब किसमें आ गए हम, मगध के मैदान में आ गए। सोन और गंगा नदी के बीच का मैदान, सोन और गंगा नदी के बीच का मैदान ये हमारा हो गया, ठीक है। उर्वरता क्या है यहाँ पे, उर्वरकता क्या मिलती है, यहाँ पर उच्च उर्वरकता मिलती है, ठीक है। कठोर पठारी नदियों, है ना, पठारी नदियों से जो नदियाँ आती है वो खनिज युक्त अवसाद लेकर आती है, क्योंकि यहाँ से सोन आने लगी है। अब गंगा के मैदान में कौन सी नदी उतर रही है, सोन आ रही है, टोन्स आ रही है, तो ये वाली नदियाँ क्या कर देती है, अच्छा खासा अवसाद लाती है, जिससे ये क्षेत्र क्या बन जाता है, ये उपजाऊ क्षेत्र के रूप में बन जाता है, ठीक है। आर्द्र क्षेत्र है क्योंकि यहाँ पर 100 से लेकर 125 सेंटीमीटर की वर्षा यहाँ पर दिखाई देती है, परंतु सूखे का प्रकोप भी दिखाई देता है। किस तरफ, दक्षिण की ओर जैसे जैसे आते जाते हैं, इस मैदान में जैसे जैसे दक्षिण की ओर बढ़ेंगे, है ना, यहाँ पर सूखे का प्रकोप यहाँ पर दिखाई देगा, क्यों, क्योंकि ये वाला क्षेत्र जो है, है ना, जो क्षेत्र लगा हुआ है कहाँ से, मध्य प्रदेश के उत्तर में लगा हुआ क्षेत्र है, वही क्या है, सूखे, सूखा युक्त क्षेत्र है। इसलिए कृषि क्या हो जाती है, कम होती है, वर्षा आधारित कृषि यहाँ पर मानसून आधारित कृषि को देखा जाता है, ठीक है। अब जल प्रवाह क्षेत्र कैसा है, वृक्षाकार जल प्रवाह क्षेत्र देखा जाता है। नदी एक दूसरे के निकट मोड़ बनाती हुई मिलती हुई है, ठीक है। समस्त मैदानी प्रदेश गंगा का मैदानी प्रदेश ही हो जाता है, तो इसमें गोमती, घाघरा, गंडक, कोसी, सोन, तो पठार से आने वाली प्रमुख नदियां भी और हिमालय से आने वाली प्रमुख नदियां भी दोनों ही इसमें भयंकर बाढ़ लेकर आती है। इसीलिए कोसी को क्या बोला जाता है, बिहार का शोक कहा जाता है, है ना। बाढ़ों के कारण ही क्या बोला जाता है, कोसी को बिहार का शोक कहा जाता है, ठीक है। आगे बात करें जलवायु की, तो जलवायु जो है शुष्क कैसी है, अपर गंगा मैदान और पूर्व में अति आर्द्र, ठीक है। अपर गंगा मैदान में कैसी है, शुष्क है, और पूर्व में जैसे जैसे बढ़ते जाते हैं तो आर्द्रता वहां पर बढ़ती जाती है। निम्न गंगा के मैदान में और मध्यवर्ती क्षेत्रों में क्या हो जाएगी, आर्द्रता बढ़ती जाएगी, क्योंकि ये क्षेत्र जो लगा हुआ है कहाँ से लगा हुआ है, राजस्थान से। फिर यहाँ पर आर्द्रता और बढ़ जाएगी और फिर यहाँ आर्द्रता और बढ़ जाएगी क्योंकि डेल्टा वाला क्षेत्र है और भी नदियाँ आसपास में सम्मिलित होती जाती है, ठीक है। यहाँ पर मानसूनी हवाओं से अत्यधिक वर्षा होती है क्योंकि ये हिमालय जो दक्षिण पश्चिम मानसून है वो हिमालय रोक लेता है और यहाँ पर पूरी अच्छे तरीके से वर्षा हो जाती है, ठीक है। पूर्वी भाग में मार्च अप्रैल में, मार्च अप्रैल में जो वर्षा हवाएं चलती है, वर्षा वाली हवाएं चलती है, उसको क्या बोला जाता है, नॉर्वेस्टर, है ना, नॉर्वेस्टर हवा, या फिर हम इसको क्या बोल, बोलते हैं, है ना, इसका एक जवाब आपको देना है, है ना, इसको क्या बोलते हैं, इसको तो मैं बताऊंगा ही, नॉर्वेस्टर को और किस नाम से ये जानते हैं कि नॉर्वेस्टर को और पश्चिम बंगाल में क्या बोला जाता है, ये प्रश्न आपके लिए है और इसको ढूंढे, है ना, क्या बोला जाता है, क्योंकि मैं इसको मानसून में तो बताऊंगा, मानसून वाले क्षेत्र में कि मानसून, प्री मानसून को अलग अलग क्षेत्रों में किस नाम से जाना जाता है। असम में इसे बोडो चिल्ला के नाम से जानते हैं, लेकिन इसे क्या बोला जाता है ये आपको बताना है, ठीक है। पूर्वी भाग में जो वर्षा है और बढ़ती जाएगी पूर्व की ओर जाते हुए, ठीक है, और पश्चिमी भाग में 100 सेंटीमीटर के आसपास वर्षा होती है। ग्रीष्म ऋतु का तापमान अच्छा खासा होता है, 30 से 43 डिग्री सेंटीग्रेड यहाँ पर तापमान देखने को मिलता है। सिर्फ हिमालय की निकटता का क्षेत्र है, आर्द्रता अच्छी है, इसलिए तापमान यहाँ पर थोड़ा कम मिल रहा है, लेकिन अपर गंगा के मैदान में यहाँ पर तापमान आपको क्या मिल रहा था, थोड़ा सा ज़्यादा मिल रहा था, ठीक है। मई महीना, ठीक है, मई का महीना यहाँ पर सबसे अधिक गर्म महीना होता है। शीतकाल प्राय शुष्क होता है क्योंकि वर्षा यहाँ पर नहीं होती इस मैदान में। इस मैदान में देखो पश्चिम विक्षोभ कहाँ तक आता है, पश्चिमी विक्षोभ यदि देखने को मिलेगा तो ऊपरी गंगा के मैदान में पश्चिमी विक्षोभ देखने को मिलेगा। जम्मू कश्मीर, लद्दाख में, उत्तराखंड में, हिमाचल प्रदेश में, पंजाब, हरियाणा, है ना, उत्तरी राजस्थान, ठीक है, मध्य प्रदेश का उत्तर पश्चिम क्षेत्र, इसमें ही पश्चिमी विक्षोभ देखने को मिलता है। बाकी क्षेत्र में पश्चिमी विक्षोभ नहीं होता, इससे चक्रवातों से कोई वर्षा नहीं होती है। शीत शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात होते हैं, ठीक है, फसल के लिए लाभदायक होते हैं, जो हमारी गेहूं की फसल लगी होती है, लेकिन अति वर्षा से भी खराब भी हो जाते हैं। ज़्यादा वर्षा या पाला पड़ना उस स्थिति में ये क्या हो जाते, खराब भी हो जाते। सूखा बाढ़ दोनों की स्थिति यहाँ पर साथ साथ देखी जा सकती है, है ना। शीत ऋतु कैसी होती है, शुष्क होती है, इसीलिए यहाँ पर सूखे और बाढ़ की स्थिति इस मैदान में, मध्य गंगा के मैदान में दोनों एक साथ देखी जा सकती है, है ना। पूर्व में क्या हो रही है, बाढ़ आ रही है, पश्चिम में क्या है, थोड़ा सा सूखा है, इसलिए अर्थव्यवस्था कैसी होती है, अर्थव्यस्त, अर्थव्यस्त, अस्त व्यस्त होती है। प्राकृतिक वनस्पति के बारे में बात करें, है ना, तो वन क्षेत्र चंपारण जिले और तराई क्षेत्र में ही पाए जाते हैं। उत्तरी बिहार और दलदली क्षेत्र में यहाँ पर आते हुए वनस्पति क्या हो जाती है, थोड़ी सी कम हो जाती है। जैसे जैसे नीचे की तरफ आएंगे मध्य प्रदेश की तरफ और बिहार की तरफ, तो यहाँ पर वनस्पति क्या हो जाएगी, थोड़ी सी कम यहाँ पर दिखाई देती है, ठीक है। साल के वृक्ष चंपारण वाले क्षेत्र में, शिवालिक क्षेत्र में पाए जाते हैं, क्योंकि बिहार में हिमालय का यही क्षेत्र दिखाई देता है। मैंने हिमालय के विभाजन में बताया था कि चंपारण बिहार, है ना, ये शिवालिक हिमालय का क्षेत्र है। मिट्टी की बात करें तो यहाँ पे उपजाऊ कांप मिट्टी पाई जाती है जो नदी से निर्मित होती है। खादर बांगर के दोनों क्षेत्र यहाँ पर आपको मिलते हैं। मुख्य रूप से जलोढ़ मिट्टी यहाँ पर पाई जाती है मध्य गंगा के मैदान में। आगे बात करें औद्योगिक क्षेत्र, तो यहाँ पर भी उद्योग क्या है, थोड़े से ज़्यादा होंगे, है ना। ऊपरी गंगा मैदान की तुलना में थोड़े से उद्योग ज़्यादा होंगे, क्योंकि इससे झारखंड वाला क्षेत्र लगा हुआ है, है ना, झारखंड वाला क्षेत्र इसी के पास में लगा हुआ है, इसीलिए यहाँ पर थोड़े बहुत उद्योग क्या है उसकी तुलना में ऊपरी गंगा, ऊपरी गंगा के मैदान की तुलना में यहाँ के उद्योग थोड़े से अच्छे खासे डेवलप यहाँ पर है। सोडा ऐश हो गया, एल्यूमिनियम क्लोराइड हो गया, ठीक है, उसका भी इंजीनियरिंग उद्योग हो गया, इंजन उद्योग हो गया। बिहार में और अच्छे उद्योग लगे हुए हैं यहाँ पर, ठीक है, एल्यूमिनियम कारखाना यहाँ पर लगा हुआ है बढ़िया से, ठीक है। तो औद्योगिक स्थिति यहाँ पर थोड़ी सी अच्छी हो जाती है, ठीक है। अब यहाँ से अगला हिस्सा चेंज हो जाता है, जो आ जाता है निचली गंगा का मैदान। निचली गंगा का मैदान कहाँ पर आ जाता है, ये पश्चिम बंगाल वाला क्षेत्र है, जहाँ से नदी दो भागों में विभाजित हो जाती है। एक नदी कहाँ पर जाती है, दो भागों में विभाजित होती है, एक हुगली के रूप में यहाँ आ जाती है जो गंगा की वितरिका है, और एक किस तरफ चली जाती है, एक पश्चिम बंगाल में इंटर कर जाती है, ठीक है। अब आगे की बात करें तो ये अंतर्राष्ट्रीय सीमा भी बना देती है, है ना। यहाँ पर मैदान क्या होता है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा के रूप में विभाजित है, क्योंकि ये गंगा का मैदान ही है, गंगा का मैदान ही निचला, लेकिन ये दो भागों में विभाजित है। एक तरफ क्या जा रहा है, एक तरफ बंगाल जा रहा है यहाँ से, एक तरफ बंगाल जा रहा है, जो हमारा पश्चिम बंगाल क्षेत्र है, और इधर की तरफ है बांग्लादेश। पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश के क्षेत्र में दो हिस्सों में मैदान अलग अलग रूप में ये विभाजित हो जाता है, इसलिए अंतर्राष्ट्रीय सीमा भारत बांग्लादेश के रूप में भी बनती है। दार्जिलिंग हिमालय के पर्वतीय क्षेत्र से नीचे की तरफ पूरा बंगाल की खाड़ी तक का जो क्षेत्र है, है ना, और नागपुर के पठार तक के क्षेत्र का ये हिस्सा आ जाता है। इसमें दामोदर नदी भी आती है। कहाँ से? छोटा नागपुर के पठार से दामोदर नदी भी आकर मिलती है, जो बंगाल का शोक कहलाती है। कौन सी नदी? दामोदर नदी बंगाल का शोक कहलाती है। ठीक है, अब इस क्षेत्र को भी क्या करते हैं, अलग अलग हिस्सों में विभाजित किया जाता है। अलग अलग कौन कौन से हिस्सों में विभाजित किया जाता है यहाँ पर, ठीक है, पैरा डेल्टा, ठीक है, पैरा डेल्टा वाला क्षेत्र हो जाता है। तो झीलों से युक्त है ना, झीलों से युक्त ये क्षेत्र है। ठीक है, तो यहाँ पर चुआर और बील, ये झीलें बोली जाती है ना, चुआर और बील क्या है, ये झील क्षेत्र ही है, जो क्या होता है असम से लगे हुए क्षेत्रों में झीलों को क्या बोला जाता है, बील, है ना, दीपोर बील, है ना। जैसे आपने वहां पर एक झील का नाम सुना होगा दीपोर बील, तो दीपोर बील, बील क्षेत्र कहाँ पर बोलते हैं, असम में ही झीलों को बील बोला जाता है। तो दीपोर बील, और ये है कौन सी नदियों के तटों पर या फिर किनारों पर बनने वाली झीलें ये कहलाई जाती है। ठीक है, नदियों के अपरदन से ये बनती है और डेल्टा क्षेत्र में हमको मिलती है। यहाँ पर सुंदरी वृक्ष के डेल्टा मिलते हैं और इसीलिए इसको सुंदरबन डेल्टा के नाम से जाना जाता है। दलदली क्षेत्रों में यहाँ पर बालू का स्तूप भी हमको दिखाई देते हैं। ठीक है, अब आगे की तरफ बात करें तो रार का मैदान आ जाता है। तो डेल्टा के दक्षिण में, डेल्टा के दक्षिण में है ना, छोटा नागपुर के से सटा हुआ मैदान जो है, छोटा नागपुर के पठार से, मतलब ये वाला, ये वाला जो क्षेत्र है, ये कौन सा मैदान है, रार का मैदान। ये कौन सा मैदान आ जाता है, रार का मैदान। और उसके अलावा यहाँ पर, यहाँ पर छोटा नागपुर पठार का एक और हिस्सा है जो किसका हिस्सा लग रहा है ऊपर की तरफ, यहाँ से छोट, यहाँ पर से झारखंड लग रहा है, झारखंड का एक छोटा सा हिस्सा जो है ऐसा, ये वाला मैदान में जो अंदर की तरफ यहाँ से गंगा नदी टच होकर जाती है, किससे, झारखंड से भी टच होकर जाती है गंगा नदी, ये याद रखिएगा। नदी तंत्र बताऊंगा उसमें मैं आपको नदी के बारे में बताऊंगा। ठीक है, तो ये पठार से लगा हुआ क्षेत्र है, है ना, तो ये कम उपजाऊ है, बंजर क्षेत्र है, लेटराइट युक्त यहाँ पर मदा मृदा मिलती है कहाँ पर, ऊपर की तरफ पर्वतीय क्षेत्र में, और वैसी ही क्षेत्र यहाँ पर नीचे भी मिल जाते हैं। ठीक है, डेल्टा का मैदान क्या हो जाता है, सर्वाधिक विस्तृत मैदान है, अंतःस्थलीय है ना, मत्स्य केंद्र है और जूट का उत्पादन यहाँ पर होता है। जूट के बारे में बात करें तो इंडिया पहले सेकंड पे था, लेकिन वर्तमान में है ना ये स्थिति परिवर्तन करते हुए बांग्लादेश को पीछे छोड़ते हुए जूट उत्पादन में भारत क्या हो चुका है, नंबर वन पर आ चुका है। और भारत में सबसे ज़्यादा जूट उत्पादन पश्चिम बंगाल में ही होता है और वो नर्मदा के, सॉरी, गंगा के निचले मैदान डेल्टाई प्रदेशों में ही देखा जाता है। रार के मैदान के बाद डेल्टा होता है, डेल्टा वाला क्या होता है, जूट वाला क्षेत्र हो जाता है, जो कहाँ पर, पश्चिम बंगाल वाले क्षेत्र में और इधर की तरफ बांग्लादेश वाले क्षेत्र में विस्तृत है। ठीक है, भौतिक दशाओं के बारे में बात करें तो भौतिक दशाएं तो वैसी ही है, यहाँ पर भी जलोढ़ मृदा पाई जाती है, समुद्री हवाओं से यहाँ पर अच्छी खासी वर्षा होती है। ठीक है, ऊंचाई ऊंचाई को आपको ज़्यादातर ध्यान नहीं देना है।
ठीक है, और ये हमारी भौगोलिक दशा को निर्धारित करती है सीमाओं को बनाकर। ठीक है, यहाँ पर खादर मृदा पाई जाती है, मतलब नवीन जलोढ़ मृदा पाई जाती है, जो दलदली क्षेत्र यहाँ पर अधिक है, मतलब यहाँ पर खारी मृदा भी पाई जाएगी, मतलब यहाँ पर कौन सी होती है, खारी वाली मृदा जो हमारे विभाजन में आएगी, हम इसको विभाजन में आगे पढ़ेंगे। अपवाह क्षेत्र की बात करें तो गंगा ब्रह्मपुत्र का अपवाह क्षेत्र है, यहाँ पर पद्मा, भागीरथी, महानंदा, है ना, करातोया, तिस्ता, संकोश, है ना, ये सब कहाँ से आ रही है, ये हिमालयी क्षेत्रों से आ रही है। जो संकोश की बात करें तो संकोश हमारे भूटान वाले क्षेत्र से ब्रह्मपुत्र नदी में मिलने वाली नदी है। ठीक है, तो इनका अपवाह क्षेत्र यहाँ पर आ जाता है। जलवायु, जलवायु स्थिति की बात करें तो बंगाल की खाड़ी से आने वाली हवाओं से यहाँ पर क्या हो जाती है, है ना, वर्षा यहाँ पर प्राप्त होती है। हिमालय पर्वतीय क्षेत्रों से, ऊंची क्षेत्रों से जो हवाएं नीचे उतरती है उससे माहौल यहाँ पर क्या हो जाता है, ठंडा बन जाता है। उसके अलावा मेघालय पे जो वर्षा होती है उसका भी जल कहाँ आता है, इसी क्षेत्र में आता है, है ना। यहाँ से जल कहाँ आएगा, नीचे के क्षेत्र में आएगा और बाढ़ की स्थिति यहाँ पर बन जाती है। बहुत जलोढ़ का बहुत विशाल मैदान, है ना, यहाँ पर हमको देखने को मिलता है। ठीक है, ठीक, तो थोड़ा ऊंचाई यहाँ पर कम है, समतल मैदान आ जाता है, इसीलिए नदी क्या हो जाती है, वितरित हो जाती है। मैंने डेल्टा और एस्चुरी बताया कि डेल्टा कैसे बनता है, एस्चुरी कैसे बनती है, तो दोनों हिस्सों को बताया है और उसकी स्थिति यहाँ यहीं पर बन जाती है जलवायु और अपवाह क्षेत्र के आधार पर। वर्षा की बात करें तो यहाँ पर वर्षा का क्षेत्र कैसा है, अच्छा खासा क्षेत्र है। यदि ओवरऑल बात करें, ओवरऑल बात करें 160 सेंटीमीटर से 400 सेंटीमीटर तक वर्षा यहाँ पर देखी जाती है, क्योंकि इसमें बंगाल वाला क्षेत्र भी हमने ऐड करा है। ठीक है, ये पूरे क्षेत्र को हमने क्या बोला, निचली गंगा का, तो इसमें भी वर्षा होती है, यहाँ भी वर्षा होती है। ठीक है, तो यहाँ की वर्षा जो होती है वो इसी को प्राप्त होती है, यहाँ हिमालय में जो वर्षा होती है वो भी इसी को, पश्चिम बंगाल को ही प्राप्त होती है। ठीक है, तो इसीलिए यहाँ पर वर्षा का क्षेत्र क्या है, अत्यधिक है। शीतकाल में मानसून, है ना, शीतकाल में उत्तर पूर्वी मानसून पवनें स्थल की ओर चलने लगती है, है ना, स्थल की ओर चलने लगती है। ठीक है, सॉरी, स्थल से जमीन की ओर चलने लगती है, स्थल से जमीन की ओर, क्या बोल रहा हूँ मैं, स्थल से कहाँ पर जा रही है, हमारे समुद्र की ओर चलने लगती है। इसके कारण यहाँ पर वर्षा नहीं होती, मतलब मानसून का लौटना, ये किस चीज को बता रहे हैं, मानसून का लौटना, मानसून का लौटना। ठीक है, अब इतनी देर ऐसी मतलब धड़ाधड़ धड़ाधड़ पढ़ाते हुए हो जाती है तो मतलब क्या ही बोले, बिना रीटेक करे, है ना, सब कुछ चीज़ें चलती रहती है निरंतर। ऐसे ही क्लास में भी वैसे ही सेम स्थिति बनी रहती है। ठीक है, तटीय क्षेत्र में भी अच्छी खासी वर्षा होती है, है ना। और यहाँ पर लिखा हुआ बता ही दिया उन्होंने, है ना, कि क्या बताते हैं, इसी को काल बैसाखी बोला जाता है, है ना, काल बैसाखी बोल दो या फिर नॉर्वेस्टर बोल दो, काल बैसाखी से बोला जाता है। बोडो चिल्ला बोला जाता है कहाँ पर, हमारे असम वाले क्षेत्र में जो वर्षा होती है पहले। ठीक है, मध्य प्रदेश में इसे किस नाम से जाना जाता है और महाराष्ट्र में इसे किस नाम से जाना जाता है। जो गर्मी में बारिश होती है उसको बोल रहा हूँ, ठंडी की बारिश को नहीं, गर्मी में जो बारिश होती है उसी को क्या बोला जाता है, उसको आपको बताना है कि गर्मी के मौसम में जो हमारी बारिश हो रही है उसको किस नाम से जाना जाता है। ठीक है, अक्टूबर से मार्च में, है ना, अक्टूबर से मार्च में यहाँ पर वर्षा दिखाई देती है। ठीक है, तो चलिए ये था हमारा निचली गंगा का मैदान समाप्त, मतलब गंगा का मैदान भी समाप्त हो चुका है। अब हमारा बच गया है कौन सा, ब्रह्मपुत्रा का मैदान। अब हम अगला लेक्चर जो शुरू करेंगे कहाँ से शुरू करेंगे, ब्रह्मपुत्रा के मैदान से अगला लेक्चर हमारा शुरू होगा। अभी तक यहाँ तक मैंने आपको विस्तृत जानकारी दी है, इसमें हमारा कोई भी ऐसा कोई विशेष पॉइंट नहीं छूटा हुआ है, है ना, जिसमें आप कोई प्रश्न ना बना सके गंगा के मैदान से। और यदि आप अब भी नहीं बना पाते क्वेश्चन तो आप कहीं ना कहीं छोटा सा मिस्टेक कर रहे हैं, है ना। फैक्ट्स चीज़ों को याद रखें, नोट्स बनाएं, पॉइंट वाइज नोट्स को नोट डाउन करते चले, मैप का सहारा बहुत ज़्यादा ले, क्योंकि मैं मैप यहाँ पर लगा के चल रहा हूँ तो ये आप लोगों के लिए है बहुत अच्छी तरीके से समझने के लिए। पश्चिम बंगाल ऐसा दिखाई देता है, बिहार ऐसा दिखाई देता है, तो उनको यहाँ से निकाल कर यहाँ लगाना, इसका कुछ एक मकसद होगा, है ना। ये मकसद आपको पूरा करना है कि यहाँ पर क्यों लगाया गया है, ये आपकी सहूलियत के लिए है, कैसे होगा। ठीक है, तो चलिए बने रहिए U Academy के साथ में। मेरा नाम है अंकित बिंजवा, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you, thank you so much.